तो हेलो एबरोन जैसा कि दोस्तों वीडियो के टाइक्टल और दोस्तों थमनेल में भी आपने देखकर समझगे होगा कि मैं अब ग्रैप वाटर के बारे में जनकारी देने वाला हूं ग्रैप वाटर क्या है यह बच्चों में कैसे उप्योंग किया जाता है क्या बच्चों म मैं ग्रैप वाटर के बारे में कई रिसर्चेज करके मैं वीडियो बना रहा हूं आई होप्स के आपके यह वीडियो पसंद आएगा और नौलेज़ेबल होगा दोस्तों ग्रैप वाटर एक OTC मेडिसिन है जो कि डॉक्टर की प्रेस्क्राइब की जोरूर नहीं हता है लेकिन कई डॉक्टर इसे प्रेस्क्राइब करते हैं और कई डॉक्टर इसे लेने से मना भी करते हैं तो अगर आपके घरें बच्चा है तिसे डॉक्टर सलाल ले ही ले तब भी अच्छा रहेग ये बाचन तंतर को ठीक करता है जिससे की बच्चे अच्छा डाइट्स ले और उसे भूख अच्छा लगेगा तो उसे अच्छा फिल होगा और बच्चों में पेड़ दर्द की समस्या को अराम दिलाने में मदद करता है ग्रैप वाटर बच्चों में दात निकलने की समय में उसे लूज मोशन की सिकायत होता है उसे पिलाने के बाद बच्चा को समस्या दूर हो जाता है अगर बच्चा ज़्यादा रो रहा है तो आप ग्रैप वाटर को दे सकते हैं डॉक्टर की सला से ऐसे तो यह OTC Medicine है फिर भी इसे डॉक्टर सराह लेना आवस्यक होता है क्योंकि बच्चों को देना रहता है इसलिए अब हम इसका टोजेज के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तो इस ग्रैप वाटर को उडवाड कमपनी से बनाती है मैं इसका अंदर का पैकेजिंग भी दिखा देता हूँ इसे ओपेन करके प्लास्टिक को यह देखिए गईज इस तरह का यह ग्रैप वाटर रहता है उडवाड कमपनी ने इसे बनाई है इसमें MRP लिखा हुए 50 रूपया 130 ml पाइक का यह है यह मतलब पिलाने से पहले इसे हिला लेना है अब आप इसे पर्चेज करोगे तो इसमें इंडिकेशन सारा लिखा हुए रहता है कितना साल के बच्चों कितना MRP लाना है जो तुमें आप इसमें बता देता हूँ अगर बच्चा निव वर्न है तो 10-15 दिन में 3 बार दिया जा सकता है इसमें बोडी और वेट के नुसार अलग लग हो सकता है और इसमें लिखा हुआ है अलकोहल फिल मतलब यह इसमें अलकोहल नहीं है और इसमें लिखा हुआ है कि बहुत पुराना यह दवा है ट्रस्टेट दवा है यह अलग-अलग कंपनी बनाती है तो इसको ऊड़ वार्ट कंपनी से बनाई है आई होप गाईज कि आप ग्रैप वाटर से रेटेड जनकारी मिल गई होगी तो अगर आप मेडिसीन एंड हेल से रेटेड वीडियो चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें आपको इस च